Hi guys, welcome back to Ott Womaniya Buys. Hope you are doing well. जब तक मैं ये वीडियो पोस्ट करूंगी Navratri आ चुका होगा और हैप्पी Navratri टू एवरीवन। तो इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे festive Navratri, typical traditional Navratri नहीं है, ये काइंड ऑफ फ्यूजन कपड़े हैं। आप अपने बेसिक ब्लैक और व्हाइट आउटफिट को Navratri आउटफिट में कन्वर्ट कर सकते हैं विद this one jacket, जो सबके पास होता ही है। अगर आपके पास नहीं है और आपको कुछ Navratri वाइब्स चाहिए अपने कपड़ों में, तो इस तरह का एक बेसिक जैकेट अपने वार्डरोब में रख लीजिए। जो भी आपके कपड़े हैं या आप ब्लैक बेस चाहते हैं, डीप कलर का कोई भी बेस हो, उसके ऊपर इस तरह का एक जैकेट काफी अच्छा लगता है। टिपिकल Navratri वाइब के लिए एक ब्लैक जरूरी होता है और दूसरा मुझे लगता है रेड। सामने से ये डोरी भी है जिसको आप बांध के अगर कंफर्टेबल नहीं है तो बांध सकते हैं, जो कि 250 रुपए में पड़ा। इस तरह का जैकेट आपको दिल्ली में, लाजपत नगर में, सरोजनी नगर में और जनपथ में मिल जाएगा। सबसे अच्छे जो कपड़े जनपथ में Navratri के मिलते हैं वो मिलते हैं गुजराती लेन में। जो सेकंड आइटम है वो है this beautiful orange दुपट्टा। इसमें बांधनी वर्क है। अगर आप राजस्थान या जयपुर की तरफ जाएं तो इस तरह का दुपट्टा वहां से जरूर लाए, क्योंकि काफी अफोर्डेबल होता है। ये शिफॉन फैब्रिक में है, it's not pure chiffon, ये सिर्फ 100 रुपीज में मिला। ये सेम शॉप से ही मैं लाई थी वो रेड वाला जैकेट और ये ऑरेंज वाला dupatta. Next item is a beautiful harem pant जिसके पीछे से टेल है। मेरा एक ही फोकस था कि जो भी मैं खरीदूं वो ब्राइट होना चाहिए। Navratri में ब्राइट डार्क डीप कपड़े ही अच्छे लगते हैं। सो मैंने बाय किया ये ब्यूटीफुल प्लाजो। इसे प्लाजो नहीं कहूंगी, एक फ्यूजन कहूंगी मैं। सामने से ये पैंट स्टाइल है और पीछे से ये बड़ा सा केप है। आगे से जो पैंट है वो धोती पैंट जैसा लुक देता है और पीछे से ये केप है, एक गर्ली फ्लोटी सा लुक देता है। काफी डिफरेंट ये चीज मुझे लगी। सामने से ये बेल्टेड है, पीछे से ये इलास्टिकेटेड है। बहुत सुंदर इसका फॉल है। इसके साथ आपको हील पहनना पड़ेगा और इसके सामने से टाई है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है। इसका जो फैब्रिक है वो एक मिक्स्ड फैब्रिक है, ये कॉटन के साथ I think rayon mix है और आगे से ये जो फ्रिल है ये बहुत ही सुंदर और सेक्सी लुक देता है। This is one of my favourite purchases. I think मैंने 250 या 300 रुपए में लिया था। इससे पहले जब मैं गई थी मैं ये कुर्ता लाई थी, ये ब्यूटीफुल येलो अनारकली कुर्ता मैं लाई थी वहां से, जिसके साइड में पॉकेट्स भी हैं और ये काफी ज्यादा अच्छा कुर्ता है। ये भी विस्कोस रियॉन का है, ए लाइन अनारकली कुर्ता है और इसकी स्लीव्स 3/4 है। इसका जो कलर है वो ब्राइट है, परफेक्ट फॉर Navratri. ये कुर्ता प्लस पॉइंट देता है because इसके साथ एक केप भी आया था, ये प्रिंटेड केप आप इसके साथ भी पहन सकते हो और अलग भी, इसीलिए मुझे ये कुर्ता ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि मुझे पता था कि ये कुर्ता तो मैं पहन ही सकती हूँ सेपरेटली और इस केप को भी मैं अलग से पहन के एक नया लुक दे सकती हूँ। ये दोनों ही मुझे इकट्ठा मिले शायद 600 रुपीज में। सो काफी ज्यादा अच्छे कुर्ते मिल जाते हैं वहाँ पे जयपुर में। जयपुर जाए और ज्वेलरी ना लाए ऐसा हो ही नहीं सकता। सो वहां से मैं कुछ अच्छी ऑक्सीडाइज ज्वेलरी लाई हूँ। इस शॉप में मैंने बहुत सारे अच्छे ऑक्सीडाइज ज्वेलरी देखी, मुझे कुछ अलग डिफरेंट चाहिए था। ये शॉप था जौहरी बाजार में। सो मैं ये ब्यूटीफुल लॉन्ग नेकलेस लाई थी वहां से और ये वाकई में बहुत अच्छा है। आजकल अफगानी के डुप्लीकेट्स भी बनने लगे हैं, तो ये अफगानी ज्वेलरी नहीं है। एक्चुअल में ट्रेडिशनल अफगानी ज्वेलरी काफी एक्सपेंसिव होती है क्योंकि उसमें चांदी का यूज होता है। ये जो आप ऑक्सीडाइज ज्वेलरी देख रहे हैं ये अफगानी ज्वेलरी नहीं है, ये उनकी रेप्लिकास होते हैं। इन्हें बनाने में एल्युमिनियम का यूज होता है और उसके ऊपर इस तरह का ब्लैक पॉलिश किया जाता है। This is like gorgeous beautiful necklace की जो क्वालिटी है इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है as this is a replica of like Afghani jewellery. ये मुझे 450 रुपए में पड़ा। सो ये मैं बोरला लाई थी वहां पे जब मैं इससे पहले जयपुर गई थी। बहुत ही सुंदर बोरला है, एक तरह का मांग टीका होता है जो स्पेशली राजस्थान और गुजरात साइड में पहना जाता है और इसका प्राइस सुन के आप हैरान हो जाएंगे। इसका वर्क देख के आप कह नहीं सकते कि ये बोरला सिर्फ 100 रुपीज में है। वहां पे एक पर्टिकुलर शॉप है जो 100 रुपीज की चीजें बेचता है और उस शॉप से मैं इस बार भी शायद मैं कुछ लाई हूँ। शॉप का नाम मुझे पता नहीं है ठीक से, लेकिन वो बापू बाजार में था और इसकी जो क्वालिटी है 100 रुपीज की बिल्कुल भी नहीं है। This is like beautiful Borla. इसका जो डिजाइन है एवरीथिंग is very beautiful. Borla को ट्रेडिशनली ऐसे पहना जाता है जो आगे से इस तरह से वो दिखता है, इस तरह से बहुत ज्यादा सुंदर लगता है। मैंने ऑलरेडी मांग टीका पहना हुआ है तो आपको शायद इसका लुक इतना पता ना लगे। I don't know इन्हें क्या कहते हैं, हसल कहते हैं I think. ये पैर में पहने जाने वाले ट्रेडिशनल राजस्थानी एंकलेट्स हैं। इन्हें हसल मैं बोल रही हूँ लेकिन मुझे पता नहीं है एक्चुअल में क्या कहते हैं। कलर सिल्वर अभी भी वैसे का वैसा है। ट्रस्ट मी 100 रुपीज में इस तरह का कुछ मिलना बहुत मुश्किल है। मैं ये भी 100 रुपीज में लाई थी। जो नेक्स्ट ज्वेलरी पीस है वो काफी ज्यादा ट्रेंड में आया था, लेकिन वो बहुत ही अनयूजुअल पीस है। वो है ये ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल हेड बैंड।
ये हेडबैंड्स ऑनलाइन बहुत एक्सपेंसिव है, लाइक 400-500 रुपए में। जयपुर में शॉप्स में तो आप शॉपिंग कर ही सकते हैं, जो स्ट्रीट शॉपिंग होती है ना वो और भी ज़्यादा बेटर होती है, क्योंकि वो सेम चीज़ ही स्ट्रीट में आपको लाइक हाफ प्राइस में मिल जाएगा। मैंने शॉप में इस तरह का हेयर बैंड पूछा था, वो शायद 400 रुपये से स्टार्टिंग बता रहे थे और मैंने स्ट्रीट शॉपिंग की, वहां पे ये मुझे सिर्फ 100 रुपीज में मिला। इसकी क्वालिटी भी बिल्कुल वैसी ही है जैसे शॉप वाला बेच रहा था। इसकी डिजाइनिंग कह लो, इनफैक्ट इनके पास ज्यादा वैरायटी होती है एज कंपेयर टू शॉप वाला। कुंदन का जो काम है इसके ऊपर वो बहुत ज्यादा सुंदर है। इसके नीचे वायर्स होते हैं, जब भी आप अपने बालों में लगाएं तो ध्यान से लगाएं। जिसका काम, एवरीथिंग, पॉलिश कुछ भी नहीं निकला है। ऑलमोस्ट 6 महीने से भी ज्यादा हो गया। मैं जनवरी में गई थी वहां पे किसी की शादी अटेंड करने, तब मैं लाई थी and this is absolutely gorgeous. ये बैंगल्स मैंने दिल्ली में नहीं देखे, काफी सारे मैंने बहुत सारे मैं मार्केट्स में जाती हूँ बट इस तरह के बैंगल्स मैंने नहीं देखे। ज्यादातर इस तरह के बैंगल्स आपको सिल्वर में मिलते हैं, लेकिन गोल्ड में मुझे फर्स्ट टाइम जयपुर में दिखा। और ये बहुत सुंदर प्लेन मेटालिक गोल्ड है, इसमें बहुत शार्प गोल्ड भी नहीं है, देखने में काफी नेचुरल लगता है। और ये भी शायद मैं 100 रुपीज में लाई हूँ। I think 2 set लाई हूँ कि एक मुझे ठीक से याद नहीं है, 24 हो सकते हैं इसमें total, but these are also for 100 rupees. ये दो तरह के कड़े हैं मेरे पास, एक मैंने जयपुर से लिया था और दूसरा वाला शायद मैंने माउंट आबू से लिया था। मुझे ठीक से याद नहीं है मैंने कौन सा वाला कहाँ से लिया था, तो मैं आपको दोनों ही दिखा रही हूँ। इसमें मोटे मोटे ग्लासेस लगे हैं और इसमें छोटे छोटे, सो बहुत सारे डिफरेंट वैरायटी के आपको बैंगल्स मिल जाएंगे। ये एक ऐसे बैंगल के सेट्स हैं जो आपको हर साड़ी के साथ, हर इंडियन आउटफिट के साथ अच्छे लगते हैं, क्योंकि ये गोल्ड टोन है और ऊपर जो स्टोन है वो बिल्कुल ही न्यूट्रल ग्लास है। सो हर आउटफिट के साथ ये अच्छे लगेंगे, चाहे आपने कुछ भी पहना हो। अगर आपने सिल्वर भी पहना हो तो भी अच्छा लगेगा। एम्ब्रॉयडर्ड बैग्स दिल्ली में बहुत महंगे मिलते हैं और जयपुर में भी, क्योंकि आपको बार्गेन करना पड़ता है। स्ट्रीट साइड में जो बैग मिलते हैं वो काफी सस्ते होते हैं, इसीलिए मैंने स्ट्रीट से ये बैग उठाया था। ये ब्यूटीफुल ब्लू कलर की और सामने से जो एम्ब्रॉयडरी है बिल्कुल आपको Navratri वाला फील देती है। ये काफी साल हो गए हैं और इस बैग को मैंने 2-3 बार ही यूज किया है। It's still intact, इसका कलर फेड नहीं हुआ, एम्ब्रॉयडरी खराब नहीं हुई, कपड़ा भी खराब नहीं हुआ। बहुत सुंदर अच्छा बैग है ये। और गेस the price, ये मैंने सिर्फ 250 रुपए में लिया था। इसका फैब्रिक भी काफी अच्छा है, जिपर क्लोजर है बीच में से और इसका जो स्पेस है वो भी काफी ज्यादा अच्छा है। सो एवरीडे के लिए तो नहीं, बट हाँ फेस्टिवल के लिए आपके पास एक दो ऐसे बैग्स होने चाहिए। अगर टोट बैग नहीं लो तो साइड क्लचेस भी इस तरह के एम्ब्रॉयडरी में वहाँ मिलते हैं जो 100, 150, 200 रुपए में मिल जाते हैं। उनकी डिज़ाइन भी बहुत अच्छी होती है, बट मुझे ज़्यादा टोट पसंद है, इसीलिए मैंने ये टोट बैग वहाँ से खरीदा और 250 रुपए में तो बहुत ही स्टील डील है।
So this is the end of the video. Hope आपको ये हॉल हेल्प किया होगा आपकी Navratri शॉपिंग में। ऑनलाइन ये सारी चीजें मिल जाएंगी। अगर मुझे कुछ इससे सिमिलर मिलेगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel, like my video and share my video and also follow me on Ott Womaniya, जहां आप मेरे डेली लाइफ के व्लॉग्स देख सकते हैं। बाय।